Yoga kranti parivar के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तब आप सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ लाइक करें, शेयर करें और कमेंट भी करें। बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि सारी जानकारी आपको सही समय पर मिल सके। यदि आप yoga kranti parivar के व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने अपना व्हाट्सएप नंबर दे दिया है। कुछ दिन पहले उत्तराखंड में 117 महाविद्यालयों में योग प्रशिक्षकों की भर्ती आई हुई थी, उसकी डेट अब बढ़ा दी गई है। क्या है पूरी जानकारी हम देख लेते हैं। योग प्रशिक्षकों की भर्ती के लिए रोजगार प्रयाग पोर्टल पर आवेदन करने में अभ्यर्थियों को दिक्कतें आ रही थीं। उच्च शिक्षा विभाग ने आवेदन की तिथि 23 मार्च से बढ़ाकर 20 अप्रैल के निर्देश दिए हैं। प्रदेश के 117 महाविद्यालयों में योग प्रशिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया निदेशालय स्तर से चल रही है। आवेदन करने में आ रही दिक्कतों के कारण प्रदेश भर के अभ्यर्थी उच्च शिक्षा विभाग से संपर्क कर रहे हैं। योग प्रशिक्षकों का कहना है कि रोजगार प्रयाग पोर्टल पर पंजीकरण करने के बाद भर्ती के लिए आवेदन नहीं कर पा रहे हैं। उच्च शिक्षा विभाग के सहायक निदेशक डॉक्टर गोविंद पाठक ने बताया कि रोजगार प्रयाग पोर्टल पर शैक्षिक योग्यता अपडेट न होने की वजह से कई अभ्यर्थी आवेदन नहीं कर पा रहे हैं। आवेदन करने के लिए अभ्यर्थी का एमए योग, डिप्लोमा इन योग और 2 साल का अनुभव जरूरी है। शैक्षिक योग्यता का कॉलम अपडेट करने के बाद अभ्यर्थी भर्ती के लिए आवेदन कर सकेंगे। योग प्रशिक्षकों के 117 पदों के लिए 99 अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। भर्ती के लिए आवेदन करने में अभ्यर्थियों को आ रही दिक्कत को देखते हुए आवेदन की तिथि 20 अप्रैल तक बढ़ा दी गई है। रोजगार प्रयाग पोर्टल पर शैक्षिक योग्यता अपडेट करने के बाद अभ्यर्थी आवेदन कर सकेंगे। अभी के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।